Good morning children. Continuing with our ninth chapter of social science that is keeping the environment clean. तो आगे बढ़ने से पहले एक बार रिवाइज कर लेते हैं हमने पिछले वीडियो में क्या पढ़ा था। हमने पढ़ा था बायोडिग्रेडेबल वेस्ट के बारे में। तो बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स होते हैं वो मटेरियल्स जो कि वेस्ट में वो मटेरियल्स होते हैं जो कि आसानी से घुल जाते हैं, ब्रेक हो जाते हैं सॉइल के अंदर ही बहुत ही कम समय में। और इनकी एग्जाम्पल्स हैं food waste, leaves, grass, plants etcetera. Non biodegradable waste. Non biodegradable materials वो मटेरियल्स होते हैं वेस्ट में जो आसानी से घुलते नहीं हैं सॉइल में। इनकी एग्जाम्पल्स हैं plastic, plastic bags, glass, cans, metal items etcetera. फिर हमने जाना वेस्ट मैनेजमेंट के प्रोसेस के बारे में, जिसका मतलब होता है कलेक्ट करना, ट्रांसपोर्ट करना एक जगह से दूसरी जगह और प्रोसेस करना सॉलिड और लिक्विड वेस्ट को, और साथ ही साथ उनको देखते रहना, इन सारी चीज़ों को बोला जाता है waste management. Under waste management हमने कुछ मेथड्स के बारे में जाना वेस्ट मैनेजमेंट के। तो सबसे पहले हमने जाना था सैनिटरी लैंडफिल्स के बारे में। ये किया जाता है खुले लैंड में जो कि अवेलेबल होता है उन जगहों में जो कि काफ़ी दूर होते हैं शहरी इलाकों से, और वहाँ पे ट्रक्स और डंपर्स के द्वारा जो सिटी का जो वेस्ट होता है उनको कैरी किया जाता है लैंडफिल एरियाज़ में और उनको स्प्रेड कर दिया जाता है पूरे लैंड एरियाज़ में। और उसके बाद जो प्रोसेस होती है वो होती है सॉर्टिंग की, यानी कि छटाई की। छटाई की वेस्ट में से, और उनमें से जो भी रिसाइकलेबल मटेरियल्स होते हैं जैसे कि paper, glass, rubbers etcetera from the solid waste, from the solid waste, उनको अलग कर दिया जाता है। और जब ये जगहें पूरी तरीके से भर जाती हैं तो उनको फिर सॉइल से कवर कर दिया जाता है और पार्क्स का भी डेवलपमेंट किया जाता है इन जगहों के सुंदरता के लिए। फिर हमने जाना इंसिनरेशन के बारे में, यानी कि बर्निंग के बारे में। इस प्रोसेस में क्या होता है या फिर इस मेथड में पूरे सॉलिड वेस्ट को एक जगह पे ले जाया जाता है और उन-, उसे बर्न कर दिया जाता है, यानी कि जला दिया जाता है। ये काफ़ी जल्दी वाला प्रोसेस है और काफ़ी आसानी से इसको, अ, इस प्रोसेस के माध्यम से सॉलिड वेस्ट को अलग कर दिया जाता है। पर ये जो प्रोसेस होता है बर्निंग का, इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा स्मोक रिलीज़ होती है, जिसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड काफ़ी ज़्यादा रिलीज़ होती है और जिसकी वजह से पोल्यूशन ऑफ एयर भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ता है। पर अगर लैंड रिफिल्स के जो मेथड है वो ऑप्शन अगर अवेलेबल ना हो तो हमें इस मेथड को अपनाना पड़ता है।
नेक्स्ट हम जिस प्रोसेस के बारे में जानेंगे, उसे कहा जाता है कंपोस्टिंग यानी कि खाद्य बनाने की प्रक्रिया, यानी कि प्रोसेस कंपोस्टिंग। खाद खाद्य एक नेचुरल प्रोसेस होती है, यानी कि कंपोस्टिंग एक नेचुरल प्रोसेस होती है, यानी कि इस प्रोसेस में, यानी कि इस प्रोसेस में चेंज किया जाता है सड़े हुए जो नेचुरल मटेरियल्स होते हैं वेस्ट में, उनको एक बहुत ही रिच सॉइल के रूप में कन्वर्टेड कर दिया जाता है। उस प्रोसेस को कंपोस्टिंग बोला जाता है या फिर कंपोस्ट बोला जाता है। और इसी कंपोस्ट को अगर हम अपने गार्डन के सॉइल में अगर ऐड करें तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगी हमारे गार्डन के लिए और साथ ही साथ प्लांट्स के लिए भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगी। और इस प्रोसेस के वजह से जो लैंडफिल का जो कॉस्ट होता है वो भी कम हो जाएगा। विलेजेस में क्या होता है, विलेजेस भी बड़े बड़े होल्स को डिग किया जाता है, यानी कि खोदा जाता है एग्रीकल्चर फील्ड्स में, एग्रीकल्चर फील्ड्स में। और जो भी फार्म से रिलेटेड, फार्मिंग से रिलेटेड जो भी वेस्ट होता है उनको कन्वर्ट कर दिया जाता है कंपोस्ट में या फिर खाद्य में या फिर खाद में। और कितना समय लगता है एक का तरी तरी के वेस्ट को डीजनरेट करने में, यानी कि उनको एक रिड्यूस्ड फॉर्म में ले आने में कितना दिन लगता है एवरीडे बेसिस में, तो हम हम जानेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे ऑर्गेनिक वेस्ट के बारे में, यानी कि जो नेचुरल वेस्ट होते हैं जैसे कि वेजिटेबल, फ्रूट या फिर लेफ्ट जो फूड स्टफ रहते हैं उनको, तो वो अप्रॉक्सीमेटली वीक और टू लगता है उनको। Paper ten to thirty days, cotton cloth two to five months, wood ten to fifteen years, woollen clothes and items one year, tin, aluminium and other metals hundred to five hundred years, plastic bags, plastic bottles five hundred to one thousand years. Plastic bags and bottles have also been used only for only fifty years. तो प्लास्टिक बैग्स का भी इस्तेमाल किया गया है सिर्फ फिफ्टी ईयर्स के लिए ही। अब हम जानेंगे जो थ्री आर्स के बारे में, जो कि हेल्प करते हैं एनवायरनमेंट को क्लीन रखने के लिए। सबसे पहला रिड्यूस, रिसाइकल एंड रीयूज़। ये तीन है थ्री आर्स जिसकी मदद से हम एनवायरनमेंट को क्लीन रख सकते हैं और जो सॉलिड वेस्ट है उसमें भी कमी ला सकते हैं। रिड्यूस, तो जितना कम वेस्ट उतना ज़्यादा एनवायरनमेंट के लिए अच्छा। तो हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि जो वेस्ट की जो अमाउंट है, यानी कि जो संख्या है, वो कम से कम हो सके। काफ़ी सारे आइटम्स हैं जो कि हम आजकल के टाइम पे यूज़ करते हैं, वो डिस्पोजेबल हैं, यानी कि घुलने लायक हैं। जैसे फॉर यानी कि डिस्पोजेबल यानी कि अलग कर सकते हैं उनको, जैसे कि disposable plates, cups, glasses glasses जो कि बने हुए होते हैं थर्मोकॉल के, पेपर नैपकिन्स, बेबी डायपर्स। तो और अगर इन सारी चीज़ों की जगह अगर हम कुछ इनके बदले कुछ और चीज़ों का इस्तेमाल करने की शुरुआत करें तो वो बहुत अच्छा होगा। जैसे और इन चीज़ों की जगह अगर हम कुछ और चीज़ों का इस्तेमाल करने की शुरुआत करें जो कि रीयूजेबल हो, जैसे कि क्लोथ बैग्स, प्लास्टिक बैग्स की जगह हम क्लोथ बैग्स का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके द्वारा हम काफ़ी सारा वेस्ट भी कम कर सकते हैं। अब हम जानेंगे रिसाइकिल के बारे में। तो उनमें से और एक जो मेथड है जिसके द्वारा हम वेस्ट में कमी ला सकते हैं वो है रिसाइकिल मेथड। तो रिसाइकिल करने से सॉलिड वेस्ट में भी कमी आ सकती है। रिसाइकलिंग एक प्रोसेस होता है जिसके माध्यम से वेस्ट मटेरियल्स को कन्वर्ट कर दिया जाता है, यानी कि चेंज कर दिया जाता है एक नए और एक यूज़फुल प्रोडक्ट्स के रूप में। और रिसाइकलिंग करने से क्या होता है, इसकी वजह से जो यूज़ होती है रॉ मटेरियल्स की, रिसाइकलिंग करने की वजह से रॉ मटेरियल्स का इस्तेमाल कम होता है, लेस एनर्जी का इस्तेमाल होता है और एक बहुत ही बेहतरीन वे है जिसके द्वारा हम एयर पोल्यूशन को भी कंट्रोल कर सकते हैं, लैंड पोल्यूशन और वाटर पोल्यूशन को भी कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट हम जानेंगे रीयूज़ के बारे में। तो रिसाइकिल आइटम्स जैसे कि glass, plastic, paper and aluminium को भी रीयूज़ किया जा सकता है। और हम कई और चीज़ों का भी यूजेस हम फाइंड आउट कर सकते हैं जो कि हम नेचुरली या फिर नॉर्मली हम उसे फेंक देते हैं, जैसे कि ओल्ड बुक्स एंड टॉयज़। ये हम उन बच्चों को दे सकते हैं जिन्हें इनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती हो। और इंस्टेड ऑफ यानी कि अगर इनको फेंकने के बजाय, इन टॉयज़ को फेंकने के बजाय डस्टबिन में हम उन बच्चों को हम दे सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, आज हमने जाना कंपोस्टिंग के बारे में, यानी कि खाद बनाने के बारे में। तो खाद बनाने की जो प्रक्रिया है या फिर जो प्रोसेस है वो नेचुरली होती है, जहाँ पे चेंज किया जाता है एक सड़े हुए नेचुरल मटेरियल को, नेचुरल वेस्ट मटेरियल को एक बहुत ही अच्छे सॉइल के फॉर्मेट में, जिसे बोला जाता है कंपोस्ट। ये प्रोसेस नेचुरली होता है और इसे, इस कंपोस्ट को अगर हम ऐड करें गार्डन, अपने गार्डन के सॉइल में या फिर प्लांट्स में, तो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होता है और इसकी वजह से जो लैंडफिल का कॉस्ट होता है वो भी कम होता है। विलेजेस में बड़े-बड़े जो होल्स होते हैं उनको खोदा जाता है, जहाँ पे फार्मिंग से रिलेटेड जो भी वेस्ट होते हैं उनको डाला जाता है और कंपोस्ट में कन्वर्ट किया जाता है, यानी कि खाद में कंपोस्ट कर दिया जाता है। फिर हमने जाना three R's for a cleaner environment के बारे में। तो थ्री आर्स कौन कौन से थे?
या फिर कौन कौन से थ्री आर्स के बारे में हमने जाना? Reduce recycle and reuse reduce में हमने जाना कि जितना कम वेस्ट उतना ही ज़्यादा अच्छा है इन्वायरमेंट के लिए। काफ़ी सारे आइटम्स आजकल के टाइम पे अलग करने लायक हैं, यानी कि उनको अलग कर किया जा सकता है। और और कुछ और चीज़ों का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। For example reusable cloth bags जिनका इस्तेमाल हम प्लास्टिक बैग्स की जगह में कर सकते हैं, जिसकी वजह से जो वेस्ट की जो मात्रा है, उसमें बहुत ज़्यादा कमी आएगी। फिर हमने जाना रिसाइकिल के बारे में। तो जो सबसे और एक जो सबसे बेहतरीन वे है, वो है रिसाइकिल। तो रिसाइकलिंग एक प्रोसेस होता है जहाँ पे चेंज होता है वेस्ट मटेरियल एक नए और एक बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट में। और रिसाइकलिंग के फ़ायदे हैं कि इसके वजह से जो यूज़ ऑफ़ रॉ मटेरियल्स उसमें कमी आती है एनर्जी जो यूज़ ऑफ़ एनर्जी है उसमें भी कमी आती है और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव वे है air water and land pollution को कंट्रोल करने के लिए। फिर हमने जाना रीयूज़ के बारे में, जहाँ पे रिसाइकल आइटम्स जैसे कि glass plastics and paper and aluminium को भी रीयूज़ किया जाता है। और कुछ और वेज से हम चीज़ों को रीयूज़ कर सकते हैं, जैसे कि हम अपने ओल्ड बुक्स टॉयज़ को जो दे सकते हैं उन ज़रूरतमंद बच्चों को जिनको इन चीज़ों की ज़रूरत हो, और ना कि हम इन्हें स्ट्रेट अवे डस्टबिन में थ्रो कर दें। So students this is the end for today's learning video. Please go through this video. Thank you.